तो नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका इस वीडियो में तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो सूथ इंच और फूर्ट जो होता है तो उसमें कंवर्जन कैसे होता है तो ये इस वीडियो में हम देखेंगे तो इसके उपर मैंने जो है पहले से एक वीड उसके बारे में थोड़ी सी जानकर आपको होनी चाहिए तो मीटर टेप के उपर भी मैंने दो एक वीडियो बना के रखी है तो उसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो वो भी आप देख लीजिए और जो सूत इंच और फूट है उसकी भी लिंक में डिस् आफसानी होगी तो पिछले जो वीडियो है उसमें हमने इंच और फूट का देखा और जो मीटरटेप की अलग वीडियो बना के रखे है तो उसमें मैंने पहले इंच और फूट के बारे में जो है वह जानकर ही देखे रखिए तो वीडियो आप देख लीजेगा तो यह जो सूत इंच और फूट है तो इसमें से सूत जो है वो सबसे छोटा यूनिट होता है वो मैंने उसमें बता है उसके बाद जो होता है वो इंच और उसके बाद जो होता है वो फूट होता है तो इसका जो कनवर्जन है वह हम इस वीडियो में देखेंगे और इसके रेलेटर जो formula होगा या फिर जो PDF होगी तो वह मैं उसके link description में दे दूँ गा वो भी आप download करके ले सकते हो तो यहाँ पर वीडियो में हम देखेंगे क्या तो पहला जो है वो इंच का foot में कैसे convert करते हैं उसके बाद जो suit है उसका inch में फिर से convert कैसे करते हैं या फिर suit है उसका directly foot में कैसे convert करते हैं या फिर foot जो है वो inch में कैसे convert करते हैं या फिर inch है वो suit में कैसे convert करते हैं या फिर foot का जो है वो सीधा suit में कैसे convert करना है ये इस वीडियो में हम देखें तो एक्जेम्पल के माद्धम से हम इसमें देखेंगे तो वीडियो जह है वो अच्छे से देखिएगा होता है वो मे法 मेंने पिशली वीडियो में ऴिशय बता है आपको तो अगर हम 12 को 12 करेंगे तो वह में मिलेगा सीधा खूर्ट में तो तीस को 12 से गरें गिए तो मिलेगाद 2.5 फीज़ पर यहांप यह अंसर है 2 foot 6 inch ऐसा होता है वो तो यह सीधा सीधा सब foot में आता है उसके बाद जो है next example चार foot 7 inch तो इसको हमें convert करना है directly foot में तो चार तो पहले से foot में है तो रहा साथ तो इस साथ को क्या करेंगे फिर से 12 से divide करेंगे मतलब आपको यहां पर पता चल गया होगा कि अगर inch को हम 12 से divide करेंगे तो हमें सब foot में मिल जाता है तो 7 का हम convert करेंगे foot में तो वो आएगा 0.533 foot तो अभी क्या करेंगे ये 4 पहले से foot में था तो इसको ये जो है ये add करेंगे 0.533 foot को तो ये आएगा 4.533 foot तो ये सिधा foot में आ गया तो next example है 4 foot 9 inch और 5 suit यहाँ पर आपने देखा 4 foot 9 inch और 5 suit तो इसको हम foot में कैसे convert करेंगे यहाँ तो 9 को हम divide करेंगे यहाँ पर दो process से किया जाता है एक तो suit को inch में convert करो उसके बाद inch को फिर से foot में convert करो ये हुई एक process उसके बाद दूसरी process है suit को directly foot में convert करो तो वो जो process हो में वीडियो के end में बताऊंगा तो वीडियो end तक देखेगा तो यहाँ पर पहले हम क्या करेंगे इस process में जो 9 inch है तो यह 9 inch का भी हम foot में convert करेंगे तो 12 से divide करेंगे तो यह आ गया है 0.75 foot तो इसको हम नाम देंगे equation 1 उसके बाद यह हिस्सा ह हमें convert कैसे करना है 8 से 5 को divide करना है क्योंकि suit को हम अगर 8 से divide करते हैं तो वो हमें answer inch में मिलता है जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो 8 suit याने 1 inch होता है मतलब 1 inch के 8 हिस्से यहाँ पर होते हैं तो यह पाच को हम 8 से divide करेंगे तो वो हमें answer मिलेगा 0.625 inch तो ये 0.625 इंच, अब ये इंच में आया, तो इसको हमें foot में convert करना है, तो यहाँ पर ये 0.625 इंच को हम 12 से divide करेंगे, क्योंकि हमें वो foot में convert करना है, और उसके बाद foot में convert कैसे हो गई ये, 0.0520 foot, तो इसको नाम देंगे equation 2, और ये पहले से हम सब की addition करेंगे, तो ये चार जो था ये पहले से फूट में था उसके बाद ये 0.75 और ये फिर 0.0520 सूथ का हमने जो convert किया वो तो ये addition करेंगे तो आएगा 4.802 फूट या फिर 4.802 फूट या फिर 4.802 फूट या फिर 4.8 फूट इस तीनों में से आप कौन सा भी लिख सकते हो क्योंकि कई लोग सवाल पूछते कि ये इसमें से digit कितने लेने तो तीन digit तक आप यहाँ पे ले सकते हो इसमें से कौन सा भी आप लिख सकते हो तो ये वीडियो समझने में थोड़ी से आपको दिक्कत आएगी तो वीडियो एक दो बार देख लेना और दिमाग में बिठा लेना और टेप जरूर से ले लेना आपको सब आसान होगा तो next यहाँ पे हम formula देखेंगे यह पूरा formula तो suit को अगर हम 8 से divide करेंगे तो हमें inch में मिलेगा मतलब जो suit में हम नाप लिया है तो उसे हमें inch में convert करना होगा तो हम क्या करेंगे उसे 8 से divide करेंगे उसके बाद जो inch है तो inch को हमें suit में convert करना होगा तो हम क्या करेंगे 8 से inch को गुनेंगे उसके बाद inch को अगर हम divide करेंगे 12 से तो हमें वो foot में मिलेगा जिसके हम यह example में हमने देखा है अभी तो inch को अगर 12 से divide करेंगे आप नाप लेंगे और इसमें से किसी भी में डालेंगे जो है तो आपको अंसर सिधा सिधा मिल जाएगा तो यह जो foot है तो foot को हमें inch में convert करना होगा तो क्या करना होगा 12 से foot को बुना करना होगा बरबर into करना होगा तो उसके बाद जो suit को हमें foot में directly convert करना होगा तो क्या तो suit को 96 से divide करना होगा अब यहाँ पे 96 suit यानि एक foot होता है 96 suit यानि एक foot होता है जैसे कि एक इंचे आट suit होता है वैसे ही 96 suit यानि एक foot होता है बरबर मतलब एक foot में 96 suit होते है तो अगर foot को हमें फिर से suit में convert करना है तो उसे 96 से गुनना होगा मतलब into करना होगा तो यहाँ तक ही आपको formula समझ में आ गया इसके जो pdf है मैं link जो है वो description में दे दूँगा और अभी हाँ पर हम example के माद्यम से समझते है कि दो तरीके से कैसे यह convert करना होता है तो मान लिजी हाँ पर हमने यह 5 suit ले लिया अब यह 5 suit को हम convert करेंगे foot में तो इसके लिए पहले क्या करना पड़ेगा पाँच को जो है पहले inch में convert करना पड़ेगा उसके बाद inch को फिर से foot में convert करना पड़ेगा तो इसके लिए पहली process है तो पाँच को अगर हम 8 से divide करेंगे तो वह मिलेगा यह inch में 0.325 inch तो फिर से 0.625 inch को हम 12 से divide करेंगे तो हमें iє foot में मिलेगा जिरो पॉइंट जिरो पाच सो बीस फूट उसके बाद सेकंड प्रोसेस है यह थोड़े आसान है तो पाच को हम डायरेक्टली फूट में कनवर्ट करेंगे तो वह कैसे करेंगे 96 से डिवाइड करके मतलब एक फूट में 96 सूत होते हैं तो पाच डिवाइड 96 तो हमें यह मिलेगा 0.0520 फूट यहाँ पर यह देख लिए आपने अभी तो वीडियो अगर समझ में आ गई होगी या फिर पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चान झाल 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